जीवन में जब कभी कुछ समझ ना आए कि क्या करें, कैसे हम अपने जीवन के दुखों से बाहर आएं। दोस्तों, इस जीवन में दुखी होने के जितने कारण हैं, उतने ही कारण सुख होने के भी है, लेकिन हम अपने जीवन से कुछ नहीं सीखते हैं, बल्कि हम अपने जीवन को अपने आप से कोसते रहते हैं। ऐसा करने से परिणाम यह होता है कि हम अपने दुखों के जाल में गिरते हुए चले जाते हैं। हर किसी के जीवन में दुख आता है, यह हमारी भूल है कि हम अपने दुखों को तो देख लेते हैं, लेकिन किसी पर आए इंसान के दुख को हम समझना भी नहीं चाहते हैं। क्या सबकी पीड़ा हमारी पीड़ा नहीं है? और है भी तो हम ऐसे दुखों का जो कि किसी अन्य इंसानों पर आया है, यह हमारे अंदर क्यों नहीं आते हैं? हर कोई इंसान अपने दुखों को याद करके रखता है, उन्हें हमेशा इस बात का एहसास होता है कि हम क्या थे और कैसे स्थिति से बाहर निकले हैं। अधिकतर इंसान जो दुख है दो दुखी नजर आते हैं, वह इंसान अपने जीवन में इसीलिए दुखी हैं क्योंकि वह इंसान अपने जीवन को वर्तमान में जीना ही नहीं चाहता है। वह सदैव अपने जीवन को भूतकाल या भविष्यकाल को लेकर सोचता रहता है। उसके सोचने से उनके मन की क्रियाओं का चलन इसी रूप में चलने लगता है जिस दिशा में वह सोचने की क्रियाकलाप करता है। इंसान चाहे तो अपने दुखों से छुटकारा तुरंत पा सकते हैं, लेकिन उनके अंदर की अज्ञानता उनको इस चीज से बाहर निकालने के लिए प्रेरित नहीं करता है। वह चाहता है जीवन भर उसको इसी तरह के समस्याओं से उलझ कर रखूं। वह अपने आप को आरामदायक जीवन चाहता है, इसीलिए अपने सोच के हिसाब से अपने जीवन को ना डालें। यदि हम अपने जीवन में अपने सोच के हिसाब से चलते हैं तो हमें यकीनन हर दिन ऐसे दुखों से ऐसे पार करना पड़ेगा जो कि बहुत बड़ी कठिनाई है। यदि हम अपने जीवन को वर्तमान में जीना सीख लेते हैं तो हमारे जीवन में कभी भी यह दुख और चिंताएं नहीं आएंगे। अक्सर हम यह भूल करते हैं कि न चाहते हुए भी भूतकाल और भविष्यकाल की की दुनिया में चले जाते हैं। भूतकाल में हुई घटनाओं के बारे में सोचते रहते हैं। यदि कुछ गलतियां हुई होगी भूतकाल में तो इन गलतियों के बारे में एक सौ बार में एक सौ तरह के तरीकों से सोचते रहते हैं। काश ऐसे कर लेते हैं, काश यह गलतियां नहीं होती। भविष्य को लेकर भी इंसान अपनी वर्तमान जीवन को नष्ट कर देता है, या तो बोल सकते हैं कि बर्बाद कर देता है। हम अपने जीवन को जीना भूल जाते हैं। आप अपने चारों तरफ नजर दौड़ा करके देखेंगे तो आप आएंगे कि हर कोई अपने भविष्य को लेकर चिंतित है। किसी को अपने जीवन में डॉक्टर बनना है, किसी को इंजीनियर बनना है, किसी को एक्टिंग की दुनिया में जाना है, वगैरह वगैरह।
जो छात्र हैं या उनके अभिभावक है, वह अपने बच्चों को लेकर या बच्चा स्वयं को लेकर अपने भविष्य में अपने जीवन को तलाशता है, वह उसके लिए मेहनत भी करता है, लेकिन यह जो सफलता है, जरूरी नहीं है कि तुरंत ही मिल जाएगा। इस सफलता को पाने में कभी कभी वक्त दर वक्त भी लग जाता है। उसे वक्त उसे बच्चे का या उसे छात्र का अभिभावक की उम्र भी बढ़ती जाती है, उनको समाज का दबाव भी रहता है, इसीलिए वह छात्र अपने अभिभावक से डांट भी पड़ता है और कड़वाहट की गोली भी मिलता है। ऐसे छात्र अपने जीवन को जीना ही भूल जाता है, वह सिर्फ की सिर्फ अपने भविष्य में ही अपने जीवन को देखता है, अपने वर्तमान जीवन को भूल जाता है, यह अपने जीवन में हंसना भी भूल जाता है। लेकिन आप छात्र हैं या छात्रा के अभिभावक, आप उनके माता पिता भी हो सकते हैं, आप उनके चाचा चाची भी हो सकते हैं, या फिर आप उनके दादा दादी भी हो सकते हैं। जो भी इंसान मेरे बातों को ध्यान से सुन रहे हैं, आप एक बात को थोड़ा गौर से, तूने दुनिया में सफल इंसान को हर कोई पूछता है, लेकिन आप हारे हुए इंसान को एक बार हौसला बढ़कर देखें, उनके मनोबल को कभी मत हराएं। जीवन में सबसे बड़ी सफलता यही है कि जीवन में खुश रहा जाए। खुशी से बड़ा कोई भी सफलता के जीवन में नहीं है। हर इंसान खुशी के लिए ही जीता है और खुशी के लिए ही जीता मरता है, इसके बिना जीवन व्यर्थ है। यदि आप जीवन में सफलता के मूल सूत्र या उनके जड़ों पर केंद्रित करते हैं तो आप पाएंगे उनके जड़ों का मूल प्यास खुशी ही है। हर इंसान को खुश रहना चाहिए और जो इंसान अपने वर्तमान जीवन में हंसी खुशी से अपने कार्यों पर लगन लगाकर अपने काम को अंजाम देते हैं, वह इंसान अपने जीवन में सफल तो होता ही है और सफलता के बाद भी अपने अगले पड़ाव पर भी सफल हो जाता है। उन्हें सफल होने के बाद ऐसी कोई भी समस्याएं उनके समक्ष खड़ी नहीं हो पाती है, क्योंकि ऐसे इंसान अपने जीवन को जीना सीख लिया है। दोस्तों, एक नगर में एक लड़का रहता था। वह लड़का अपने जीवन में काफी दुखी और चिंतित था। वह लड़का अपनी दुखों से परेशान होकर अपनी जीवन को खत्म करने के लिए कहा कि ऊंचाई पर जाने का मन बनाया और वह कुछ देर चलते हुए उसे पहाड़ की चोटी पर पहुंच गया। वह लड़का इस चोटी पर बैठकर मन ही मन सोचने लगता है कि अपना जीवन को खत्म कर लेंगे, मेरे जीवन से सब कुछ नष्ट हो गया है, अब जीवन जीने का कोई भी आसरा नहीं है। वह यही सोच सोच कर बाहर की चोटी पर ध्यान मग्न होकर मानो सोच पर केंद्रित था। एक बौद्ध भिक्षुक वहां से गुजर रहे थे। उन्होंने देखा कि बाहर की चोटी पर जो चट्टान थी उसे पर एक लड़का काफी सलीके से गुमसुम होकर अपनी चिताओं में लिफ्ट है। वह बौद्ध भिक्षुक को रहा नहीं गया और वह शीघ्र ही उसे लड़के के पास जाता है और उनसे कहता है, बालक तुम इस बाहर की चोटी पर क्या कर रहे हो और तुम इसमें चिताओं में कहाँ खोए हुए हैं, तुम्हारे जीवन में क्या समस्या है, इस तरह उदास होना एक मनुष्य के लिए सही नहीं है, इंसान होकर भी आप अपने जीवन से इतने दुखी हैं और इस तरह का शांत होकर गुमसुम होकर अपने जीवन को जो मिला है, इसको नष्ट कर रहे हैं, ऐसी क्या वजह है जो तुम अपने जीवन से नाराज़ होकर इस सनसनी चट्टान पहाड़ी पर बैठे हुए हो? लड़के को बौद्ध भिक्षुक के बातों सुनकर कहा, बाबा आप नहीं समझेंगे मेरा पीड़ा को, मैं कितना पीड़ित हूँ, ये सिर्फ़ मुझे ही पता है। बौद्ध भिक्षुक उस लड़के से कहा, देखो बेटा, यदि तुम अपने दुखों को मुझसे साझा नहीं करोगे तो मैं क्या दुनिया का कोई भी इंसान तुम्हारे दुखों का कम नहीं कर सकता है और नहीं कोई उसका हल कर सकता है। तुम्हारी क्या समस्या है और इतने सुनसान चट्टान पर इस तरह तुम्हारे उपस्थित होने का क्या कारण है? तुम मुझ पर विश्वास कर सकते हो, मैं तो एक योगी हो। मुझसे क्या बात छुपाना, मैं तुम्हारे अंदर की बातों को जितना तक पढ़ पा रहा हूँ, तुम अपने पारिवारिक जीवन से काफी नाराज होकर इस पहाड़ की चोटी तक आ गए हो, तुम अपना घर छोड़ दिए हो। लड़के ने गुरु की यह बातें सुनकर उनसे कहा, हे गुरुवर, आपको कैसे पता चला कि मैं अपने घर को छोड़कर आया हूँ? मैंने तो आपसे यह बात कहीं भी नहीं, तो आप कैसे जानते हैं? गुरु ने हँसते हुए कहा, बालक तुम बहुत ही भोले हो और नादान भी। तुम अपने चारों तरफ नजर दौड़ाकर देखो, इतने सुनसानी जंगल की पहाड़ी के चोटी पर कोई अपने साथ कपड़े की मोटरी लेकर क्यों आता? तुम्हारे हाथों की गठरिया बता रही है, तुम अपने घर को छोड़कर जाना चाहते हो। लड़के ने उस बौद्ध भिक्षुक से कहा, हे गुरुवर, मैं यहाँ तो अपनी समस्याओं का निदान के लिए आया था। मैं अपने जीवन को त्याग कर जो भी समस्याएँ हैं उन समस्याओं से मुक्ति पा लूँगा, लेकिन आपकी बातों से मुझे आशा लग रही है कि मेरी जो समस्याएँ हैं उन समस्याओं का हल आपके पास अवश्य होगा। गुरुदेव, यदि आपके पास मेरे इन समस्याओं का हल है तो आप मुझे जरूर बताइए। बौद्ध भिक्षुक ने कहा, तुम्हें अपने जीवन से क्या शिकायत है और तुम इतनी चिंतित में की हो? वह लड़का रोते हुए गुरु से कहते हैं, गुरुदेव, मेरा एक हंसता खेलता परिवार रहता था, मुझे घर में बहुत सारा प्यार प्रेम स्नेह मिला करता था। मैं सोच रहा था कि इसी तरह परिवार में प्रेम बना रहे, मैं अपने परिवार का भरण पोषण में अपने परिवार का हाथ बताऊंगा। मैंने उसके लिए कई रोजगार भी किया, लेकिन उन रोजगार में मुझे अच्छा नहीं लगा तो मैंने उसे काम को छोड़ दिया। उसके बाद से मैंने अपना खुद का ही व्यापार चालू किया। व्यापार चालू करने।
के लिए मैंने धन का जुगाड़ कुछ अपने रोजगार से एकत्रित किए थे और कुछ धन का व्यवस्था अपने परिवार के लोगों से की थी। एक दो साल व्यापार तो ठीक चल, लेकिन उसके बाद से ही मेरा व्यापार ठीक से नहीं चलने लगा, जिसके वजह से मैं अपने व्यापार में कर्ज में होता चला गया। कर्ज की वजह से ना तो मैं अपने घर की समस्याओं में अपना हाथ बता रहा था और ना ही पारिवारिक जीवन के परिस्थितियों में नहीं उनका कोई हाथ भर रहा था। घर से भी, घर के लोगों से भी मुझे बहुत सारा ताना मिल रहा था कि मैं अपने माता-पिता की रखी हुई धन को ऐसे ही व्यापार में उड़ा दिए, मैंने उनके धन को बर्बाद कर दिए। गुरुवार मैंने तो व्यापार इसीलिए चालू किया था कि उसे तरक्की करके अपने परिवार की परिस्थितियों को सुधारूंगा, अपने जीवन को बेहतर बनाऊंगा, लेकिन जैसा मैंने सोचा था वैसा नहीं हो पाया। जब मेरा व्यापार सही चल रहा था तब घर के लोगों में मेरे प्रति काफी प्रेम झलकता था, लेकिन जब से मेरे बुरे दिन आए हैं तब से मेरे प्रति मेरे घरों के लोगों को न जाने क्यों गुस्सा और द्वेष भावनाएं झलकती है। मैं उनके बातों को सुन सुनकर काफी आहत हो चुका था, जिसके वजह से मैंने प्रण लिया कि मैं अपने घर को छोड़ दूंगा और दोबारा कभी भी लौटकर नहीं आऊंगा। बौद्ध भिक्षुक ने लड़के की बात को सुनकर कहा, देखो बेटा, यदि तुम अपने जीवन में कुछ करने के लिए आगे बढ़ रहे हो तो ऐसे बातों का सामना करना ही पड़ेगा। क्या तुम अपने घर से जब निकले थे तो क्या तुम अपने समस्याओं को लेकर निकले थे? नहीं ना। यदि तुम अपने समस्याओं को लेकर नहीं निकले तो भला तुम्हें अपनी समस्याओं से निदान कैसे मिलेगा? तुम्हारी समस्याओं का हाल तो तुम्हारे घर पर ही है, तुम उसे वहीं छोड़कर आ गए हो और तुम अपने समस्याओं का हाल यहाँ पर ढूंढ रहे हो। अब तुम ही बताओ कि तुम्हें अपने समस्याओं से निदान कैसे भला मिले। यदि तुम चाहते हो कि अपने जीवन में इन समस्याओं को शीघ्र ही खत्म करना, तो आपको सबसे पहले अपनी समस्याओं को जानना जरूरी है। तुम दुखी इसीलिए हो कि तुम्हारे साथ तुम्हारे घर वालों के, तुम्हारे आसपास के लोगों के मन में तुम्हारे प्रति प्रेम स्नेह नहीं है। तुम अपनी खुशी का बागडोर किसी दूसरे इंसान के कंधों पर डाल दिए हो, किसी दूसरे पर आश्रित हो गए हो, तो भला तुम कैसे खुश हो सकते हो? गुरु की बात सुनकर लड़का उनसे कहता है, गुरुदेव, मेरे साथ मेरा एक साथी भी अपने व्यापार में हाथ आजमाया था। वह अपने व्यापार के क्षेत्र में काफी तरक्की कर लिया। वह प्रतिदिन मेरे घर के से होकर जब वह अपना व्यापार के लिए निकलता है तो मेरे घर वाले अक्सर उनकी तरक्की का दुहाई मुझे करता। देखो, तुम्हारा मित्र व्यापार में तरक्की पर तरक्की कर रहा है और तुम अपने माता-पिता और खुद के धन को इस तरह व्यापार में बर्बाद कर दिए हो, तुम्हें कोई आइडिया नहीं है, तुम सिर्फ इस दुनिया में गिनती के लिए आए हो, तुम जीवन में कुछ नहीं कर सकते हो, तुम्हारा जीना हम सभी के लिए बोझ है। गुरु लड़के की बात सुनकर कहता है, बेटा तुम अपने जीवन में दुखी इसलिए हो कि तुम अपने व्यापार में सफल नहीं हो पाए हो या फिर तुम्हारा दोस्त अपने व्यापार में तरक्की कर लिया है। लड़के ने गुरु से कहा, गुरुदेव अगर सच्चे मन से कहा जाए मुझे अपने व्यापार का सफल न होना उतना ज्यादा है चिंताएं नहीं देती है जितना कि अपने मित्र की सफलता को देखकर चिंतित होता हूँ। गुरुदेव हंसते हुए कहते हैं, यानी कि तुम अपनी दोस्त की तरक्की से जल रहे हो। यदि तुम्हारा दोस्त या मित्र अपने व्यापार में सफल हो रहा है तो तुम्हें दुखी हो रहा है, यानी तुम्हारे खुशी या दुखी होने का कंट्रोल तुम्हारे मित्र के पास है, तुम्हारे पास अपनी खुश होने का भी कमान नहीं है। तुम अपनी दुख और सुख की व्यथा किसी दूसरे इंसान पर आश्रित हो चुके हो जो तुम्हें कभी भी खुश नहीं रख पाएगा। वह तभी हो पाएगा जब तुम्हारा मित्र चाहेगा। अब तुम इस बात को समझो कि कोई भी इंसान तुम्हारे खुशी के लिए अपने जीवन अपने व्यापार को क्यों बर्बाद करेगा। क्या उसके स्थान पर यदि तुम होते तो क्या तुम भी ऐसे कर सकते थे? लड़के ने कहा, नहीं गुरुदेव, मैं तो अपने व्यापार पर और भी तरक्की करने के लिए जी तौर कर मेहनत करूंगा। यदि तुम ऐसा नहीं कर सकते हो तो कोई दूसरा इंसान, चाहे आपके परिवार का हो चाहे आपका मित्र हो, वह भला आपके असफलता को अपनी असफलता का मूल क्यों समझेगा। लड़के को एहसास हुआ कि मैं जो कर रहा था, जैसा कि मैं सोच रहा था, वह उचित नहीं है, वह सरासत बहुत ही गलत था। लड़के ने गुरु से कहा, है गुरुवर, आप मुझे बताइए कि मैं अब क्या करूं, कैसे मैं अपने जीवन की शुरुआत करूं। बौद्ध भिक्षुक ने कहा कि यदि तुम अपने जीवन में सुखद का आनंद लेना चाहते हो तो तुम्हें अपने भीतर की नकारात्मक भाव को निकालकर अपने मां के भीतर सकारात्मक विचार को भरना होगा। तुम्हें अपनी खुशी हो या दुख हो, उनके चाबी को अपने पास ही रखना होगा, किसी दूसरे के कंधे पर अपनी जीवन का बागडोर मत थमाए। बौद्ध भिक्षुक उसे लड़के को एक लकड़ी की बक्से देता है और कहता है, जब भी तुम्हारे जीवन में कोई समस्याएं आए तो इस बक्से को खोलना। जब तुम्हें लगेगा कि मेरे चारों तरफ कुछ नहीं है, अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देगा, यह तुम्हारे जीवन का आखिरी चाबी है। उसे चाबी का प्रयोग अपने बुरे वक्त में ही करना। उसके बाद वह गुरुवर लकड़ी की बक्से को देखकर वहां से चला जाता है। लड़का भी उसे बक्से को लेकर अपने घर आता है और उसे बक्से को संभाल कर रख देता है। उसके बाद वह अपने जीवन में नहीं परी का शुरुआत करता है। वह फिर से नहीं एक।
व्यापार की नींव रखता है और उसे पर काफी मेहनत भी करता है। मेहनत करते करते उसे अपनी व्यापार में कुछ तरक्की भी मिलता है, लेकिन होने को कौन रोक सकता है। फिर उसके साथ ऐसे ही विपत्ति आता है कि उनका व्यापार फिर से ही ठप हो जाता है। लड़के को अब चिंताएं सताने लगती है कि अब मैं अपने घर का खर्च कैसे चलाऊंगा। पहले तो उसके घर में सिर्फ माता-पिता ही थे, लेकिन व्यापार चलने के उपरांत ही हुआ शादी भी कर लिया था। अब उनके साथ उसकी अर्धांगिनी भी थी। उसे कुछ ही समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। एक समय के लिए ऐसा लग रहा था कि जीवन को त्याग दूं। तभी उसकी नजरें गुरुजी के दिए हुए लकड़ी की बक्से पर पड़ी। वह उसे बक्से के पास गया और उसे बक्से को खोल बक्से को खोलने के उपरांत थे उसे बक्से से एक चिट्ठी मिली जिसमें लिखा हुआ था, यहाँ से तुम्हारी जिंदगी का शुरुआत हो रहा है, इस नई जिंदगी को बेहतर रूप से शुरू करें। यह बातें पढ़कर लड़के के अंदर एक अजीब सा सकारात्मक ऊर्जा का वाहन हुआ। फिर लड़का हर ना मानते हुए गिरकर अपने व्यापार को चालू करने का निर्णय बना लेता है। अब वह अपनी गलतियों से सीख चुका हुआ था। वह कोई भी गलती अपने व्यापार में नहीं कर रहा आने का सोच लिया था। वह हर काम को करने से पहले उसके सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव को बड़ी ही बारीकी से पढ़ पढ़ कर करने लगा। उनके ऐसा करने से ही लड़के को कुछ महीनों के उपरांत ही उन्हें व्यापार में फायदा पहुंचाने लगा। धीरे धीरे उसे पैसे से अपने व्यापार में और भी निवेश करने लगा और देखते ही देखते कुछ ही वर्षों में वह उसे नगर का सबसे बड़ा व्यापारी बन गया। अब उसके जीवन में कोई भी समस्याएं नहीं थी। उसके घर परिवार सभी खुश थे। लोग उसे काफी आदर भाव से देखने लगे हैं। हर कोई उसकी उदाहरण को देखकर छोटे छोटे बच्चों को प्रेरणा का स्वरूप उनकी कहानी को बताने लगे। यह कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपने जीवन में कभी भी हार नहीं मानना चाहिए, चाहे जीवन में कितने भी समस्याएं क्यों ना आ जाएं। यह समस्या जीवन में इसीलिए आते हैं ताकि हम उनसे लड़कर और भी मजबूत बन सके, जिससे आने वाली उससे भी बड़ी बड़ी समस्याओं से लड़ सके। दूसरी शिक्षाएं मिलती है कि हमें अपने जीवन का दुख हो या सुख हो, दोनों का ही कंट्रोल किसी दूसरे के कंधों पर नहीं सौंपना चाहिए। तीसरी शिक्षा यह मिलती है कि हमें अपने जीवन को ना ही भूतकाल में रखकर देखना चाहिए और ना ही भविष्यकाल में। हमें अपने वर्तमान जीवन को बेहतर बनाना है और वर्तमान जीवन को ही अच्छा करके आगे बढ़ाना है। यदि हम वर्तमान में रहते हैं और वर्तमान के समस्याओं को हल करते हैं तो यकीनन हमारे आने वाले कल भी अच्छा होगा और हमारा जो भूतकाल है वह भी अच्छा बना रहेगा। दोस्तों, आज की कहानी आप लोगों को कैसा लगा? आप लोग इस वीडियो को लाइक करके बताइए। यदि अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।